आज मैं आपको बताऊंगा Dream11 match कंप्लीट हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए। जब आप किसी भी Dream11 match में पार्टिसिपेट करते हो, चाहे वो क्रिकेट हो चाहे फुटबॉल हो, आप अपना टीम को क्रिएट करते हो और अच्छा से अच्छा टीम बनाते हो ताकि आपको अच्छे से अच्छे points मिलें, ये बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब आपका मैच जो है चलता है तो आपको points मिलते हैं, मैच ख़त्म हो जाता है, ठीक है, तो उस समय जो है कम से कम जो है आपको चार घंटे का जो है यहाँ पर इंतज़ार करना होगा, ठीक है, क्योंकि मेन आपका पर्पस क्या होता है कि भाई हम मैच को, मैं जिस मैच में पार्टिसिपेट किए हैं वो मैच जो है कंप्लीट होने के बाद हम विनर बने, हम मेरा रच-, अच्छा rank आए, उसके अनुसार हमको जो है उसका प्राइज मनी जो होता है वो हमको मिल जाए। तो सबसे पहले आपको चार घंटा का वेट करना चाहिए। आपको मैच कंप्लीट होने के बाद अपने तरफ से कोई एफर्ट लगाने का ज़रूरत नहीं है, कोई भी कोशिश नहीं करना है, वो तो ऑटोमेटिक प्रोसेस है। मैच कंप्लीट होगा तो मैक्सिमम चार घंटा, उससे कम समय में ही आपका काम हो जाएगा, विनर डिक्लेयर हो जाता है, सारा प्रोसेसिंग होता है, सारे पॉइंट, अ, कैलकुलेशन किए जाते हैं, उसके बाद फिर विनर अनाउंस होता है। अगर आपने rank लाया है उस मैच में प्राइस के अकॉर्डिंग, तो फिर जो है आपको, अ, प्राइज मनी मिल जाता है और आपके winning amount में उसको ऐड कर दिया जाता है। तो क्या करना है आपको ये देखने के लिए वो समझ लीजिए। Dream11 एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो आपका मैच जो आपने पार्टिसिपेट किया है, माई मैच के अंदर में जाना है आपको। माई मैच के अंदर जाने के बाद जो है कंप्लीटेड में आपको जाना है। यहाँ सारे मैच के लिस्ट आपको दिखाई देंगे जहां पर आपने पा-, पार्टिसिपेट किया था। तो कम से कम चार घंटा इंतजार कीजिए ताकि आपका वो, अ, points वगैरह कैलकुलेट हो जाए। उसके बाद जो है ना आपका विनर डिक्लेयर हो जाता है। जैसे कि आप देखो यहाँ पर दिल्ली कैपिटल्स और बेंगलुरु में मैंने किया था तो मेरा जो है चौवालीस रुपया मैंने जीता था। तो चार घंटा के बाद जो है आप इसको ओपन कर सकते हो। जैसे कि डीसी वाला जो है मैं इसको ओपन, ओपन करूंगा यहाँ पर तो दिखाई देगा अंदर में कि कितने जो है पॉइंट आए। तो हमने चार सौ इक्यानवे पॉइंट बनाए थे, ठीक है। और यहाँ पर जो है ना स्पोर्ट्स थ्री है, तो यहाँ पर क्या किया था हमने, ये जो है ना जो सेलेक्ट किया था अपना कॉन्टेस्ट में तीन टीम था, तो यहाँ पर देखिए सभी के points हैं। चार सौ चौंतीस है इनका सोनी और चार सौ चौंतीस है इनका, ठीक है ना, श्याम कुछ हैं, और मेरा था चार सौ इक्यानवे, तो हम जीत गए। rank वन आया था मेरा और rank वन पर चौवालीस रुपये का इनाम था, तो वो हम मिल गए, वो हमको मिल गया। एक चीज़ और मैं बता दूं कि कोई मैच अगर रात में चल रहा है, रात में ही वो कंप्लीट हो गया, बहुत सारा मैच होता है ना जो night में कंप्लीट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, तो night में जो मैच ख़त्म होता है उसका रिजल्ट जो है अगला दिन आता है। अगला दिन मॉर्निंग में विनर उसका डिक्लेयर हो जाएगा और आपको अगर winning amount मिलना है rank के अनुसार तो वो आपको दे दिया जाता है। तो यही चीज आपको करना है, अपने से कुछ नहीं करना है आपको, सारा कुछ ऑटोमेटिक प्रोसेस है, बस इंतजार करना है। Dream11 का ट्रेनिंग वेबसाइट है, यहाँ आप ट्रेनिंग ले सकते हो Dream11 का। मेरे साथ ज्वाइन करना चाहते हो तो how to join में आपको रेफरल कोड मिल जाएगा। Thank you.